नमस्कार फ्रेंड्स, आपको याद होगा हमारे गांधी जी की दांडी यात्रा, और उस यात्रा ने पूरे भारतवर्ष को एक सूत्र में पिरो दिया और पूरी दुनिया भारत को देखती रह गई। और हमारे गांधी जी ने एक स्टिक से और अपने साधारण वेशभूषा से पूरे भारत को आज़ाद करवा दिया। वो गांधी हमारे बापू। अब दूसरी यात्रा चली है, वो भी कोई एक गांधी ही है, और वो गांधी ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि एक आधुनिक भारत को और आधुनिक बनाकर कैसे युवाओं को अवसर दिया जाए और भारत में एक बेहतर राजनीति और एक बेहतर आर्थिक व्यवस्था और सारी सुविधाओं को कैसे उसमें जोड़ी जाए। तो इन सब बातों को ध्यान में रखकर युवा नेता, कांग्रेस पार्टी के बहुत बड़े नेता राहुल गांधी जी, जिन्होंने यात्रा की शुरुआत की है, जिस यात्रा का नाम है भारत जोड़ो यात्रा, और वो यात्रा पूरे भारतवर्ष में युवाओं की सबसे चहेती और बेहतर यात्रा बनती चली जा रही है और युवाओं लाखों लाख की संख्या में उस यात्रा की तरफ आकर्षित हो रहे हैं राहुल गांधी के व्यक्तित्व और उनके कृतित्व की वजह से। तो आज हमारे बीच पूर्व केंद्रीय मंत्री भारत सरकार के, जो गृह राज्य मंत्री के दर्जा पे काम कर चुके हैं, और इन्होंने भारत को एक नया और दिशा देने का काम किया था, और उस दिशा और दशा से भारत में खासकर बहुत अच्छी व्यवस्था हुई थी। और हम सबों को याद है कि इन्होंने पार्लियामेंट में कई एक ऐसे बातों को झारखंड की धरती के कल्याण के लिए, बिहार के लिए और पूरे देश के लिए किया था, सुबोधकांत सहाय जी। तो मैं इन्हीं से जानना चाहता हूं कि भारत जोड़ो यात्रा की वजह से पूरे कांग्रेसी और पूरे भारत के युवा एकत्रित होते जा रहे हैं और पग पग पे उनको गांधी जी की याद आ रही है, उनको सुभाष चंद्र बोस जी की याद आ रही है, सरदार पटेल की याद आ रही है और राहुल गांधी की याद आ रही है, जो साथ उनके चल रहे हैं। आप क्या कहेंगे, क्योंकि आपकी जस्ट वो साथ बगल में बैठते थे और आपसे राजनीतिक चर्चा भी करते थे, तो क्या कहेंगे उनके बारे में, अपना अनुभव सा, साझा करने की कृपा करिए।
देखिए, पहले मूल रूप से मैं आपको बताऊं कि आपने जितनी बातें कही है वो इस शासन काल में पूरी तरह से मिथक है।
जी। जी।
इस शासन काल में आठ साल में जो सामने देखने को मिल रहा है, न युवाओं के लिए कोई भविष्य की रूपरेखा गढ़ी गई है, न लोगों के आम आदमी की ज़िंदगी को कैसे आसान बनाया जा सकता है, उसको रोजी रोटी, उसका भरपेट भोजन मिले, इसकी कोई गुंजाइश है। और तो और शांति से जो रहता था भारत, जिस गांधी की आप बात कर रहे हैं, वो गांधी तो अहिंसा की बात करते थे, वो गांधी तो रघुपति राघव राजा राम की बात करते थे, अल्लाह ईश्वर तेरे नाम की बात करते थे। आज धार्मिक तौर पे पूरी तरह से ध्वस्त हो वो व्यवस्था को कर दिया है। इनके चलते हिंदू जो व्यवस्था थी हमारी, वो भी आज सबसे ज़्यादा चरमरा गई है। कभी हिंदू धर्म में घृणा का कोई जगह नहीं था। मुगल आए, इतने दिन राज किए, अंग्रेज आए, दो साल, दो सौ साल राज किए, लेकिन हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाए। लेकिन ये मोदी जी के आठ साल के राज में न यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारा जुडिशियरी आज कमिटेड हो गया है, ब्यूरोक्रेसी आज कमिटेड हो गया है, आज पत्रकारिता जो है कमिटेड हो गया, क्योंकि बड़े पूंजीपतियों के हाथ में चला गया। तो चारों जो खंभा था हमारा जनतंत्र का, चौखंभा जो था, ये पूरी तरह टूट गया है। इसको न्याय सिरे से बिल्ड करना है और लोगों के मन में जो निराशा हो गई है, जो अपने आप में लोग घर बैठ गए हैं कि कुछ नहीं होगा, एक ऐसे हो गया है लोगों के मन में कि इसके राज में कुछ भी नहीं संभव है, चुपचाप रहने में ही भलाई है, नहीं तो ये जेल भेज देगा, ये डर है का माहौल है। तो इससे निजात पाने के लिए ही राहुल गांधी ने जो शुरू किया, और आपने सही कहा कि उनके पीछे लोग जुटते ही गए, लाखों लाख का उनका हर दिन का उनका यात्रा में लोग जुटते हैं। हम लोग छोटा सा प्रयास झारखंड में कर रहे हैं कि इक्यासी विधानसभा के साढ़े तीन सौ जो ब्लॉक हैं हमारे, हम उसमें उस ब्लॉक के हर पंचायत को टच करना चाहते हैं। यही मिशन लेके चल रहे हैं। अभी हम ज़िला को ख़त्म कर रहे हैं बीस तारीख को, पच्चीसों ज़िला हमारा जो है संगठनात्मक उसको ख़त्म कर रहे हैं। उसके बाद नए साल में हम पंचायत की यात्रा शुरू करेंगे और वहाँ जो लोग घर में बैठे हैं डर के, उनको बाहर निकालेंगे कि हम तुम्हारी आवाज़ बनना चाहते हैं, साथ दो। एक तेरा कदम एक मेरा कदम, मिल जाए घर तो जुड़ जाए वतन।
वाह, बहुत सुंदर बात कि कांग्रेस की यही एक पहचान रही है और कांग्रेस की ये मोटो है कि हम सब मिलकर देश को बनाएं, किसी को अलग थलग ना करें, एकदम साथ मिले, साथ चले और साथ रहें।